नुसकार में हुमाई सिंग और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन यूज़ ललन सिंग ने प्रधान मंत्री से मुलाकात के बाद सोसल मेडिया पर कुछ तस्बीरे शेयर करते हुए लिखा कि देश के एसस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और उनके कारिकाल में स्रि प्रान के इंविस्टर कार पर तीखा हमला बोला करते हैं ललन सिंग को अब पता है कि उनकी पार्टी के आला कमान नितीज कुमार बिहार में इंडिये के साथ मिलकर सरकार चुला रहे हैं ललन सिंग को ये भी पता है कि लोग सबाचुनाओं में जेडियों को ज्यादा सीख मिलने के पीछे बीजेपी की जमेनी कारकरताओं और आरेसस की भूमिता ज़ादा होती है ललन सिंग को मालूम है कि लोग सबाद चुनाओं में जेडियों की सफलता के पीछे सबसे बड़ा हाथ मोधी फैक्टर भी है ग्रामीन प्रधान मंत्री के नाम पर सांस्थों को जम कर लेकिन आपको बता दे कि ये वही ललन सिंग है जो मोधी को एक समय पर किरकिरी करते हैं और कहते थे कि आज बहतर शासन के लिए मुख्यमंत्री नितीज कुमार से नरेंद्र मोधी को ट्रेनी वेनी की ज़रूरत है जनता की सेवा को लेकर नितीज कुमार को कई वर्सों का जो राज में साांग दिख रहा है पढ़नमंत्री नरेंद्रमोदी के नेत्रित में देश के आघोसित आपात का लगा हुआ है और इसे किसी को बोलने की आजादी नहीं मिल रही इसमें किसी ललन सिंग ने आगे ये भी कहा था कि राजनीतिक इशारों पर केंद्रे जाच इजंसिया कारवाई कर रही हैं ताकि बोलने की आजादी पर अंकुस लगाए जासे। उपरोक्त बयान में जेडियो ने जितने भी ततकाली अध्यक्ष ललन सिंग ने पार्टी के किसान और सहकारिता प्रकूस के कारिकरम में भी दिया था ललन सिंग ने 14 जन्वरी को मेडिया से बाचीट में ये भी कहा था लेकिन आजकल ललन सिंग परधानमंत्री से मिलते उसके बार दिहार की सियासत और लोगसभा के सीव शेयरिंग के मुद्दे पर चर्जा भी किया उन्होंने जनकारी मिल रही है कि इस बार बीजेपी ने विभागों को लेकर अपनी बार नितीज कुमार के सामेर प्रंतु नितीज कुमार ग्रेयर विभाग अपने पास रखना चाहते हैं अब चूकी प्रदेश में नेत्रित बात इसकी बात नहीं बन रही तो हो सकता है कि ललन सिंग सियासी दूद बन कर दिल्ली पहुच गए अब जेदियू एक छेत्री दल है इसमें जेदियों की कोई नितीज कुमार कर लेते हैं परंतु नितीज कुमार ग्रेयर चूकी प्रदेश नेत्रित्य की बात नहीं बनी होगी तो हो सकता है कि ललन सिंग सियासी दूद बन कर दिल्ली पहुच गए जेदियू एक छेत्री दल है इसलिए जेदियू का कोई भी नितीज कुमार कर लेते हैं बीजेपी एक रास्टी पार्टी है वह फैसला कई स्टे फरवरी को इंडिये सरकार अपना विश्वासमत हासिल करेगी इसमें कहा जा रहा है कि प्रधान मंत्री मोदी से ललन सिंग की मुलाकार भीहार में ग्रह मंत्राले को लेकर रूखे विवात को सुलजाने का प्रयास भी हो सकता है इस मंत्राले पर कथित रूप से भी जेपी की 17 लोग सभा सीट पर लोग कर दिया गया था लेकिन इसलिए सीट सेरिंग का दावा बरकरार रखने की लिहाद से दिल्ली पहुंचे हुए अखुंगे वो मंत्री मंडल के विस्तार को लेकर एक सूचना ये भी मिल रही है कि नितिश कुमार अपने मंत्री मंडल से पुराने आजमाय मंत्रियों को अस्थान देना चाहते हैं पर बीजेपी नए लोगों को मंत्री बनाना चाहती है और इस विवात को लेकर जेडियों एक सम्मान जन से आएगा ऐसे में क्या ललन सी एंडिये में शामिल होते हुए नजर आएंगे क्योंकि बीज में अटकले लगाई चाह रही थी कि साइद वो तेजस्वी के साथ भी चाह सकते हैं इस पर आपकी क्या राया है आप हमें कमेंट शेक्शन में जरूर बताएगा फिलाल के लिए पस इतना ही देश और दुनिया की तमाम ख़गों भी हमारे साथ बने रहे हैं नेक्स्टाइग नियूट